हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel shitesh commerce tutorial में आपका स्वागत है। मैं शीतेश कुमार कुशवाहा आज की क्लासेज में आपको सामूहिक माध्य यानी combined mean से संबंधित क्वेश्चन नंबर 25, 26, 27, 28 और 29 बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और वीडियो पे अंत तक बने रहिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो और भी अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। तो फ्रेंड्स आपका जो क्वेश्चन है कह रहा है कि एक कंपनी के संपूर्ण कर्मचारियों को दिया गया वार्षिक औसत वेतन जो है कितना है, तो वो दिया हुआ है आपका 3000, ठीक है। और कह रहा है कि पुरुष एवं स्त्री कर्मचारियों को दिया गया वार्षिक औसत वेतन 3200 एवं 2200 था, ये दिया हुआ है, ठीक है। और कह रहा है कंपनी में लगे पुरुषों और स्त्रियों का प्रतिशत बताना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्वेश्चन को यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। क्या तो आपका जो 3000 जो दिया हुआ है ये संपूर्ण कर्मचारियों को वार्षिक औसत वेतन यानी combined mean दिया हुआ है फ्रेंड्स, combined mean, तो ये 3000 है आपका, ठीक है। चलिए, और आपका केवल पुरुष का यानी मेन का जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है कितना, 3200, तो हम एक्स बार वन लिखेंगे यानी मेन का, ठीक है। चलिए कितना है, तो ये दिया हुआ है 3200, और स्त्री का जो है एक्स बार टू कर लेंगे, ठीक है। स्त्रियों का जो है एक्स बार टू और ये जो है 2200, ठीक है। अब आपको इन दोनों की संख्या की बात करें यानी एन वन यानी पुरुष का और एन टू यानी महिला का, ठीक है, दोनों का मिला करके जो कितना है वो है आपका, मान लेते हैं 100। जब क्वेश्चन में नहीं दिया तो 100 मान लेते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे एन टू क्या होगा, तो एन टी की वैल्यू हमें आराम से पता चल जाएगी। कैसे, तो वो 100 में से जब हम एन वन घटा लेंगे तो आपका जो है एन टू की वैल्यू पता चल जाएगी। अब क्या कर लेते हैं फ्रेंड्स, हम फार्मूला ड्रॉ करते हैं यहाँ पर, ठीक है। फार्मूला है आपका combined mean is equal to X bar one और N one plus X bar two और एन टू, और इसी तरह आगे भी चलता जाएगा, क्वेश्चन बड़ा होगा तो, ठीक है। और फिर N one plus N two, ठीक है। अब क्या कर लेते हैं फ्रेंड्स, एक्स combined mean की जो वैल्यू है आपका 3000 दिया हुआ है, आप यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है, equal to x bar one की वैल्यू है वो बाईस, बत्तीस सौ दिया हुआ है और एन वन, ठीक है, प्लस और बाईस सौ दिया हुआ है एक्स बार टू की वैल्यू, ठीक है, और ब्रैकेट में एन टू की वैल्यू जो है वो हमने फाइंड आउट किया है हंड्रेड माइनस एन वन, ठीक है। अब अपान N one plus N two की वैल्यू जो है वो क्या है आपका, यहाँ मैंने एज्यूम किया हुआ है कि हंड्रेड है, ठीक है। अब हम तिरछा मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तीन हज़ार और सौ में, तो कर लेते हैं, तो ये आपका हो जाएगा कितना, तीन लाख। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन लाख हो जाएगा। और ये देख लेते हैं बत्तीस सौ आपका एन वन प्लस, अच्छा बाईस सौ में सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका दो लाख बीस हज़ार हो जाएगा, ठीक है, और माइनस ये एन वन में जब बाईस सौ से करेंगे तो ये बाईस सौ एन वन हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए आप क्या कर लीजिए, तीन लाख में दो लाख बीस हज़ार घटा लीजिए तो आपका जो आएगा यानी तीन लाख में ये लेफ्ट साइड में लाएंगे तो आपका माइनस में हो जाएगा, और इक्वल टू आप बत्तीस सौ में बत्तीस सौ एन वन में से बाईस सौ एन वन जो है आपका ये माइनस में है तो आप घटा लेंगे, ठीक है। तो आपका एन वन जो आएगा ये आएगा बत्तीस सौ में बाईस सौ घटा लेंगे तो one thousand N one equal to, अच्छा तीन लाख में से दो लाख बीस हज़ार घटा लेंगे तो ये हो जाएगा आपका अस्सी हज़ार, ठीक है। तो आप एन वन की वैल्यू आराम से पता कर सकते हैं। जब अस्सी हज़ार में एक हज़ार से भाग देंगे तो आपका अस्सी आएगा, यानी एन वन यानी पुरुष की जो प्रतिशत है वो पता चल गया पुरुष की, ठीक है। अब आपको महिला का पता करना है, ठीक है, तो कैसे पता चलेगा भाई, तो आपको पता है एन टू की वैल्यू क्या है भाई, हंड्रेड माइनस एन वन। तो इसका मतलब अगर हम सौ में से अगर एन वन की वैल्यू यानी जो अस्सी दिया हुआ है ये हम घटा लेते हैं तो इसका मतलब बीस परसेंट जो है ये स्त्रियों की संख्या है। तो फ्रेंड्स ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26 को, और कह रहा है कि 15 संख्याओं का जो माध्य है आपका 15 पाया गया, और कह रहा है यदि दो संख्याएं 18 और 12 को निकाल दिया जाए तो शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ईजी है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, हम कुल संख्याओं का योग निकाल लेते हैं। तो कुल संख्याओं का योग निकालने के लिए आपको x bar is equal to simple formula है sigma x upon N. Sigma x का मतलब है संख्याओं का कुल योग, यानी कुल पंद्रह संख्याओं का योग, ठीक है, सिग्मा एक्स का मतलब है। और एक्स बार आपका दिया हुआ है पंद्रह, यानी माध्य दिया हुआ है पंद्रह, ठीक है। उसके बाद से सिग्मा एक्स की वैल्यू आपको पता करनी है, सिग्मा एक्स की वैल्यू जो है आपको पता करनी है, ठीक है। और आपका एन जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है पंद्रह। आप इसमें मल्टीप्लाई कर लेंगे तो सिग्मा एक्स यानी कुल संख्याओं का योग जो है आपको पता चल जाएगा दो सौ पच्चीस, जब हम मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो, ठीक है। तो कुल संख्याओं का योग हमें पता चल गया है पंद्रह कुल संख्याओं का योग, क्लियर। अब क्या कर लेते हैं, आप यहाँ पर न्यू जो है सिग्मा एक्स निकाल लीजिए, यानी न्यू सिग्मा एक्स मतलब क्या, दो संख्याएं जब हम घटा देंगे तो तेरह संख्याओं का कुल योग, ठीक है, तेरह संख्याओं का कुल योग। तो आपका कितना है भाई, तो ये जो है कितना है 225 हमने फाइंड आउट किया है 15 का, तो इसमें से दो घटा लेंगे 18 और 12, यानी निकाल देंगे यहाँ से, तो आपका एक सौ पंचानवे निकल कर आएगा क्या, तेरह संख्याओं का कुल योग। क्लियर है। चलिए अब इसके बाद से क्या कर लेते हैं फ्रेंड्स, और न्यू आपका एन पता कर लेते हैं, यानी दो संख्याएं घटाने के बाद से एन की वैल्यू क्या हो जाएगी भाई, तो पंद्रह में से आप दो संख्याएं घटा देंगे तो आपका तेरह हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कर लेते हैं, न्यू मीन आपको पता करना है, कह रहा है कि अगर शेष संख्या जो बच जाती है तो उसका माध्य आपको पता करना है, तो शेष संख्या तेरह है और टोटल उसकी वैल्यू एक सौ पंचानवे है, तो आप माध्य आराम से पता कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सिग्मा एक्स की जो वैल्यू है वो कितनी है, एक सौ पंचानवे, ठीक है, और आपका जो एन की वैल्यू है वह है तेरह। तो फ्रेंड्स अगर आप डिवाइड करते हैं तो देखिए तेरह कने तेरह, तो एक हो गया आपका, इसमें से बचा कितना छः, और तो हो गया ये पैंसठ, तेरह पच्चे पैंसठ, यानी सेम आंसर आया फ्रेंड्स। तो यही आपका आंसर होगा, यानी सेम आ रहा है, यानी ये पंद्रह आंसर जो है आपका है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ठीक है। और ट्वेंटी सेवन क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक टेनिस क्लब अपनी तीन प्रतियोगी टीमों के प्रदर्शन की तुलना अन्य क्लब से करना चाहता है। गत वर्ष इसकी ए श्रेणी की टीम ने 45 गेम खेले तथा उनमें से तिहत्तर दशमलव तीन परसेंट जीते। बी श्रेणी की टीम ने चार गेम खेले तथा उनमें से पचहत्तर परसेंट जीते और सी श्रेणी की टीम ने पैंतीस गेम खेले तथा उनमें से चौरानवे दशमलव तीन परसेंट जीते। तो सामूहिक माध्य क्या होगा? तो फ्रेंड्स सिंपल है, आपको क्या करना है ना, यहां पर जो है Combined mean आपको पता करना है, ठीक है ना, यही आपको पता करना है सामूहिक माध्य, ठीक है। और क्या करेंगे आप, यहाँ पर सबकी वैल्यू लिख लीजिए। तो आपका जो यहाँ पर एक्स बार वन जो है, एक्स बार वन क्या है, यानी ए श्रेणी की टीम का कितना है भाई, तो एक्स बार वन यानी तिहत्तर दशमलव तिहत्तर दशमलव तीन, ठीक है। मैं आपको हिंट कर देता हूं, आप आराम से कर लीजिएगा क्वेश्चन को, ठीक है। तिहत्तर दशमलव तीन, आप परसेंटेज का भी इग्नोर करिए, बाद में लिख लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद से क्या है आपका एक्स बार टू जो है, यानी बी श्रेणी की टीम का जो जीत का परसेंटेज है वह है सेवेंटी फाइव यानी पचहत्तर, और एक्स बार थ्री यानी हम कहेंगे सी श्रेणी के टीम की जो जीत की प्रतिशत है वो चौरानवे दशमलव तीन है, ठीक है। और आप एन वन की वैल्यू पता कर लीजिए, यानी टीम ए के आ, खेले गए गेम, ठीक है, तो वो है पैंतालीस, ठीक है। और एन टू यानी टीम टू वाला, तो टीम टीम बी का, तो टीम बी का चालीस गेम है, खेले गए। फिर एन थ्री यानी टीम सी का खेला गया गेम जो है पैंतीस है, ठीक है। अब क्या कर लेते हैं, आप combined mean का फार्मूला लगाइए, ठीक है। और एक्स बार क्या है फार्मूला भाई, एक्स बार आपका फार्मूला है X bar C is equal to X bar one N one plus X bar two N two plus X bar three यानी N three upon N one plus N two plus N three, ठीक है। अब इस वैल्यू को आप यहाँ पर रखिए और सॉल्व करिए, आपका आंसर आपके सामने होगा फ्रेंड्स, आपका आंसर आपके सामने होगा। आप इस वैल्यू को यहाँ पर रखिएगा और सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन आप भी कर लिया करिए फ्रेंड्स, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन जो है वो आपका क्या कह रहा है, कह रहा है माह के अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, माह के प्रथम बीस दिनों के लिए एक कारखाने में साइकिलों के टायरों का औसत दैनिक उत्पादन तीन सौ नब्बे था, ठीक है। तो बीस दिनों का जो है तीन सौ नब्बे था और शेष माह में दस दिनों के लिए औसत चार सौ था। तो पूरे माह का औसत यानी combined mean यहाँ भी पता करना है फ्रेंड्स, यानी एक्स बार सी आपको पता करना है, ठीक है, यही पता करना है। और क्या क्या दिया है भाई, तो यानी आपका बीस दिन, बीस दिन मतलब एन वन, एन वन कितना दिया हुआ है, बीस दिया हुआ है। तो एक्स बार कितना दिया, एक्स बार वन कितना दिया हुआ भाई, तो इसका औसत जो दिया हुआ है ये तीन सौ नब्बे दिया हुआ है, ठीक है। इसी तरह आप एन टू, तो एन टू कहाँ से आएगा भाई, तो एन टू आपका टेन दिया हुआ है, ठीक है, और नंबर ऑफ डेज, और यहाँ पर जो है आपका औसत जो दिया हुआ है यानी एन एक्स बार टू जो है चार सौ दिया हुआ है। तो इसी तरह X bar C is equal to X bar one N one plus X bar two N two upon N one plus और एन टू का फार्मूला लगा लीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए लगा ही देते हैं क्वेश्चन, चूंकि छोटा है तो आराम से हो जाएगा। तो यहाँ पर है एक्स बार वन जो है तीन सौ नब्बे है और एन वन की वैल्यू जो है वो है आपका बीस, ठीक है, प्लस और आपका ये चार सौ है और एन वन की वैल्यू जो है वो है दस, ठीक है। और यहाँ पर आप क्या कर लेंगे, एन वन की वैल्यू बीस प्लस एन टू की वैल्यू दस, तो क्या हो जाएगा भाई, तीन सौ नब्बे में बीस से गुणा कर लेंगे तो आपका ये हो जाएगा जीरो और जीरो, नौ दूना अठारह, आठ एक और तीन दूना छः एक सात, ठीक है, प्लस और ये चार हज़ार ये हो जाएगा, आप मल्टीप्लाई करेंगे दस में तो, और अपान ये हो जाएगा तीस, ठीक है। फिर क्या करेंगे आप इसको जोड़ लेंगे तो आठ सात, सॉरी सात और चार ग्यारह, तो ग्यारह हज़ार आठ सौ आपका हो रहा है और इसमें तीस से आप भाग दे देंगे, ठीक है। तो आपका जो आंसर निकल करके आएगा वो आएगा तीन सौ तिरानवे दशमलव तीन तीन, ठीक है। तो यही आपका आंसर होगा फ्रेंड्स। चलिए अब अगले क्वेश्चंस को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस है और लास्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है। कह रहा है कि एक विक्रेता का वर्ष प्रथम ग्यारह माह की मासिक बिक्री जो है आपका औसत बारह हजार दिया हुआ है। तो total sale of eleven month जो दिया हुआ है वो आपका हम पता कर सकते हैं। देखिए औसत दिया हुआ है तो इसके आधार पर हम टोटल सेल पता कर सकते हैं। Total sale, total sale of eleven month का, इलेवन मंथ का हम टोटल सेल पता कर सकते हैं। कैसे? तो देखिए बारह हजार दिया हुआ है यानी आपका ये एक्स बार है और ये ग्यारह यानी आपका एन है। तो आराम से आ, mean का फार्मूला लगा करके सिग्मा एक्स की वैल्यू आप पता कर सकते हैं, यानी बारह हजार गुणे क्या ग्यारह, तो आपका ये हो जाएगा कितना, एक लाख बत्तीस हजार, एक लाख बत्तीस हजार, ठीक है। फिर उसके बाद से आप क्या करेंगे, कह रहा है ना कि कह रहा है कि किंतु अंतिम माह में बीमारी के कारण संपूर्ण औसत जो है घट करके कितना हो गया, ग्यारह हजार तीन सौ पचहत्तर हो गया, यानी पूरे बारह महीने का आप बात करेंगे, यानी टोटल, टोटल सेल ऑफ जो है ट्वेल्व मंथ, तो पूरे बारह माह की जो बिक्री है वो हमें देखनी है। तो पूरे बारह माह की बिक्री कैसे पता चलेगी भाई? तो देखिए बारह हजार, बारह हजार करें, ग्यारह हजार तीन सौ, पूरे बारह माह का जो औसत दिया हुआ है ग्यारह हजार तीन सौ पचहत्तर दिया हुआ है, ठीक है। तो ग्यारह हजार तीन सौ पचहत्तर और गुणे पूरा बारह महीने से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो पूरे बारह महीने का पता चल जाएगा। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा भाई, तो ये जो आएगा आपका, ठीक है, देखिए तो आपका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा बारह पच्चीस साठ जीरो छः और बारह सत्ते चौरासी और छः जीरो नब्बे, ठीक है, नब्बे तो जीरो हो जाएगा, फिर नौ, आप बारह त्याई छत्तीस, बारह त्याई छत्तीस और छत्तीस और नौ आपका हो जाएगा पैंतालीस, यानी पाँच, फिर चार आया हासिल, और फिर बारह का ना बारह चार सोलह छः, फिर एक, बारह का ना बारह एक तेरह, तो फ्रेंड्स एक लाख छत्तीस हजार पाँच सौ हो रहा है, ठीक है। अब क्या कर लेंगे कि आप लास्ट मंथ की बिक्री आप पता कर सकते हैं। देखिए पूरे शुरू के फर्स्ट ग्यारह महीने की जो बिक्री है आपकी एक लाख बत्तीस हजार है, ठीक है, और पूरे बारह महीने की जो बिक्री है including last year, last month आपका एक लाख छत्तीस हजार पाँच सौ है। तो आप आराम से लास्ट मंथ यानी बारहवें महीने का पता कर सकते हैं। तो आप सेल Sale of last month month जो है आपका आराम से पता चल जाए last one month, last one month का। कैसे? तो आप एक लाख पैंसठ, छत्तीस हज़ार पाँच सौ में से आप घटा लेंगे क्या, एक लाख बत्तीस हज़ार, ठीक है। तो आपका जो निकल करके आएगा वो होगा पैंतालीस सौ और यही होगा आपके लास्ट मंथ की बिक्री, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कितना इजी वे में सॉल्व हो गया।